नमस्कार। भक्तजनों, दुर्गा सप्तशती से लिया गया तीसरा अध्याय का महात्म्य सुनाने जा रही हूँ। जगदम्बा के श्री अंगों की कांति उदय काल के सहस्त्र सूर्यों के समान है। ऐसी देवी को हमारा कोटि कोटि प्रणाम है। महर्षि ने कहा, असुरों की सेना को इस प्रकार नष्ट होती देखकर सेनापति चिक्षुर क्रोध में भरकर अंबिका से युद्ध करने के लिए आगे बढ़ा। यह देवी पर इस प्रकार बाणों की वर्षा करने लगा जैसे सुमेरु पर्वत पर मेघ जल की वर्षा करते हैं। देवी ने अपनी लीला मात्र से सेनापति चिक्षुर के बाणों को अपने बाणों से काट दिया और उसके घोड़े और सारथी को मार डाला और शीघ्र ही अपने तीखे बाणों से धनुष और ऊंची ध्वजा को काट गिरा दिया। घोड़ों और सारथी के मरने पर वह असुर हाथ में तलवार और ढाल लेकर देवी के सम्मुख आन खड़ा हुआ और पैनी धार वाली अपनी तलवार से सिंह के सिर पर चोट की और भगवती की बाईं भुजा पर शीघ्रता से वार किया। लेकिन हे राजन, राक्षस की तलवार देवी की बाह के साथ स्पर्श होते ही टुकड़े टुकड़े हो गई। इस पर उस राक्षस ने क्रोध से आंखें लाल करके शूल हाथ में लिया और उसके पश्चात महाअसुर ने वह शूल भी भद्रकाली देवी की ओर फेंका। तब तेज करके अत्यंत जलते हुए सूर्य के समान अंबर से पड़ता हुआ उसको देखकर देवी ने अपनी शूल छोड़ा। देवी के शूल से राक्षस के शूल के टुकड़े सैकड़ों टुकड़े हो गए और शूल के साथ ही राक्षस के भी सैकड़ों टुकड़े होकर उसके प्राण पखेरु उड़ गए। महिषासुर की सेना का नायक वह महापराक्रमी चिक्षुर जब जान से मारा गया, तब देवताओं को दुख देने वाला चामर नामक असुर हाथी पर सवार होकर आया। उसने आते के साथ ही देवी पर शक्ति छोड़ी, जिससे अंबिका ने सहज हुंकार के शब्द से ही कांतिहीन कर पृथ्वी पर गिरा दिया और शक्ति को टूटा हुआ देखकर चामर क्रोध से भर गया और अपना शूल भगवती की ओर फेंका, जिसे देवी ने अपने बाणों द्वारा काट डाला। इतने में देवी का सिंह उछलकर हाथी पर चढ़ बैठा और अत्यंत दैत्य के साथ बाहु युद्ध करने लगा। सिंह और असुर दोनों लड़ते लड़ते हाथी पर से पृथ्वी पर आ पड़े और अत्यंत क्रोध में भरकर एक दूसरे से भीषण पराक्रम करते हुए लड़ने लगे। इसके पश्चात सिंह बड़ी तेज़ी से आकाश की ओर उछला और नीचे की ओर आते हुए अपने पंजों द्वारा चामर का सिर धड़ से अलग कर दिया और इसी प्रकार उदग्र की शिला तथा वृक्ष आदि की मार खाकर चूर्ण हो गया और कराल भी लातों मुखों और थप्पड़ों की चोट से धाराशायी हो गया। क्रोध से भरी हुई भगवती ने गदा की चोट से उद्यत का कचूमर निकाल डाला। भिंदी पाल से वाष्कल को तथा बाणों से ताम्र और अंधक को और तीन नेत्र वाली परमेश्वरी ने सुल से उगार उग्राश्व, उग्रवीर तथा महाहनु नामक असुर को मार डाला। तलवार और बिंडाल का सिर काट डाला और दुर्धर और दुर्मुख इन तीनों को भी अपने बाणों से यमलोक भेज दिया। इस प्रकार जब सारी सेना नष्ट हो गई, तब महिषासुर भैंसों का रूप धारण करके देवी के गणों को त्रास देने लगा। कितने ही गणों को मुख के प्रहार से, कितने ही को खुरों के प्रहार से, कितनों के पूंछ की चोट से, कितनों को सिंह की चोट से, कुछ गणों को बेग से, कुछ गणों को सिंहनाद से, कुछ को चक्कर देकर, कुछ को निश्वास वायु के झोंकों से समाप्त कर दिया। इस प्रकार गणों की गणों की सेना को गिरा हुआ, गिराकर असुर देवी के सिंह की ओर झपटा।
इस प्रकार।
इससे भवानी को बड़ा क्रोध हुआ। उधर महावीर महिषासुर भी क्रोध में भरकर खुर से धरती को खोदने लगा तथा अपने सिंहों से ऊँचे ऊँचे पर्वतों को उठाकर फेंकने लगा। महिषासुर के बेग के भ्रमण से खुदी हुई पृथ्वी पोली हो गई और पूंछ से झकोला हुआ समुद्र चारों तरफ़ फैल गया। सिंहों से फाड़े हुए मेघ खंड खंड हो गए और श्वास पवन से आकाश में उड़े हुए पर्वत धरती पर पड़ने लगे। इस प्रकार क्रोध से लाल होकर झपटते हुए उस महाअसुर को देखकर देवी क्रोध में भर गई। उसने पास फेंककर उस महान असुर को बाँध लिया। इस प्रकार महासंग्राम में बंध जाने पर उसने भैंसों का रूप धारण कर लिया और और तत्काल सिंह के रूप में प्रकट हो गया। उस अवस्था में देवी जो ही उसका सिर काटने को तैयार हुई, वह खड़गधारी पुरुष के रूप में दिखलाई देने लगा। देवी ने अपनी ढाल और तलवार के साथ उसको भी काट डाला। काटने के साथ वह एक बड़े हाथी के रूप में परिवर्तित हो गया और अपनी सूंड के साथ देवी के सिंह को खींचने लगा। देवी ने अपनी तलवार से उसकी सूंड काट डाली। सूंड काटने पर उस दैत्य ने दोबारा भैंसों का रूप धारण कर लिया और चर अचर जीवों सहित त्रिलोकी को पहले की तरह दुख देने लगा। इसके पश्चात देवी बार बार उत्तम मधु का पान करती हुई लाल आँखें करके हंसने लगी। इधर वह बल और पराक्रम के मद से उन्मुक्त हुआ राक्षस गरजने लगा और अपने सिंहों से भवानी पर पर्वत फेंकने लगा।
उस समय देवी अपने बाणों से उस असुर के फेंके हुए पर्वतों को चूर्ण करती हुई बोली। बोलते समय उनका मुख मधु से लाल हो रहा था और बाणी लड़खड़ा रही थी। देवी ने कहा, हे मूढ़, तू क्षण भर गर्ज ले, जब तक कि मैं मधुपान करती हूँ। मेरे हाथ से तेरे मरने पर शीघ्र ही अब देवता गर्जना करेंगे। महर्षि ने कहा, प्रथम तो देवी ने इस तरह से कहा और पीछे कूदकर राक्षस के ऊपर जा चढ़ी। महिषासुर को अपने पैर से दबाकर शूल से उसका सिर काटने लगी। उसके पैर से दबा हुआ होने पर महिषासुर अपने मुख से भैंसों वाले मुख के द्वारा रूप में बाहर आने लगा। अभी आधे शरीर से ही वह बाहर निकल पाया था कि देवी ने अपने प्रभाव से उसे रोक दिया। आधा निकलने पर भी असुर युद्ध करने लगा। तब देवी ने बहुत बड़ी तलवार से उसका सिर काट डाला। इस पर हाहाकार करती हुई राक्षसों की सारी सेना भाग गई और देवतागण अत्यंत प्रसन्न हुए। तब वह ऋषियों और महर्षियों सहित देवी की स्तुति करने लगे। गंधर्व गान और अप्सराएं नृत्य करने लगी। भक्तजनों, ये था हमारा दुर्गा सप्तशती का तीसरा अध्याय। अब समाप्त होता है। आप सभी धन्यवाद।